शो में कहानी छोटी अनु और माया के इर्द गिर्द घूम रही है। साथ ही Anupama को लेकर यह भी अनुमान लगाया जा रहा है कि माया का अतीत कहीं न कहीं अनुज कपाड़िया से जुड़ा हुआ है। बीते दिन भी Anupama में दिखाया गया कि माया अपनी कहानी सुनाकर Anupama के आगे आंसू बहाती है। वह छोटी अनु के साथ सोने के लिए Anupama से इजाजत मांगती है, लेकिन छोटी उसे छोड़कर Anupama और अनुज के पास आ जाती है। शो में दिखाया जाएगा कि वनराज काव्या को लंदन जाने से रोकने के लिए उसके करीब जाने की कोशिश करता है, लेकिन काव्या उसकी चाल पर पानी फेरते हुए कहती है, वैसे तो ये चालें बीवियां चलती हैं अपनी बातें मनवाने के लिए, लेकिन यहाँ तुम ये चाल चल रहे हो। वनराज काव्या से कहता है कि तुम्हें जो करना है करो, लेकिन भारत से बाहर मत जाओ। वह माया और मोहित को लेकर कहता है कि मोहित मुझे अजीब लगता है और माया भी मुझे समझ नहीं आ रही है, लेकिन काव्या उल्टा उसे खरी खोटी सुनाकर वहां से चली जाती है। Anupama में जल्द ही देखने को मिलेगा कि अंकुश माया को ताना मारता है कि वो यहाँ उसका परिवार तोड़ने आई है। माया भी जवाब देती है कि परिवार की बात कर रहे हैं जो कंगाल होने के बाद यहाँ आए हैं। इस पर अंकुश लड़ने लगता है और कहता है कि तेरी औकात नहीं है मुझसे बात करने की, मुझे मालूम है कि तू कैसी औरत है। इस पर माया भी जवाब देती है कि बोल दो जो बोलना है, मैं भी जानूं कि क्या बोलना है। दोनों के बीच तनातनी चल ही रही होती है कि वहां अनुज आ जाता है और उन्हें रोक देता है। बीते एपिसोड में माया किसी शख्स से बात करती दिखाई दी थी, जिससे उसने कहा था कि मुझे मेरी बेटी से मिलवाने के लिए शुक्रिया, लेकिन यह सीक्रेट मैन कोई और नहीं बल्कि मोहित है। हालांकि शो में यह देखना दिलचस्प होगा कि मोहित के इरादे क्या हैं और उसने काव्या का इस्तेमाल क्यों किया। वहीं छोटी अनु के बहाने माया के असली इरादे क्या हैं।